इंसान आपको जितनी इज़र दे, आपको उसकी उतनी ही कदर करनी चाहिए लोग उस वक्त हमारी कदर नहीं करते जब हम अकेले हों, वलकि लोग उस वक्त हमारी कदर करते हैं जब वो अकेले हों वक्त रेके वक्त की कदर करना सीख गए तो तुम बहुत कुछ पाओगे वरना बहुत कुछ होगे और बहुत कुछ अपने हाथों से गवाओगे भोकर ना लगा मुझे पर्धर नहीं हूँ मैं हैरत से ना देख कोई मनजर नहीं हूँ मैं उनकी नजर में मेरी कदर कुछ भी नहीं, मगर उनसे पूछो जिदें हासल नहीं हूँ मैं। प्रिष्टों की कदर भी पैसों की तरहे कीजिए जनाब, दोनों का गवाना आसान है कमाना मुश्किल। कदर किर्दार की होती है, परना कद में तो साया भी इंसान से बड़ा होता है। अगर आप चाहते हो कि आपके बच्चे कदर करें, तो अपने बच्चों के जीवन में संसकार को भरें। जो लोग मुहबबत की कदर करते हैं, अकसर मुहबबत उन्हें रुला देती है। केवल मूर्ख वक्त की कदर नहीं करते हैं, शायद उन्हें पता ही नहीं, वक्त ही जीवन है। वो इंसान कभी आपकी कदर नहीं करेगा जिसके आगे आप हमेशा जुकोगे अकड तो सब में होती है मगर जुकता वही है जिसको रिष्टे की कदर होती है रिष्टे तोड़ने भी तो नहीं चाहिए लिकिन जहां कदर नहों वहां निभाने भी नहीं चाहिए ना तोड़ो रिष्टे थोड़ा सबर करो, हर प्यार भरे रिष्टे की कदर करो उप्ते सूरज को सलाम करता है ये शहर, लंगडे घोड़े की यहां कोई नहीं कदर कदर करनी है तो जीते जी करो, वरना मरने पर तो नफ्रत करने वाले भी रो पड़ते हैं ना कर चूठी तारीफ अपने शहर की इस कदर, कि मैं भी गाउन छोड़ाऊं और भटकूं दरबदर पहले महमान घर आते थे तो कदर होती थी, अब महमान घर आते हैं तो कदर होती है जिस व्यक्ति को आपके रिष्टों की कदर नहीं है, उसके साथ खड़े होने से अकेले खड़े रहना अच्छा है, ये अभिमान नहीं स्वाभिमान है कदर कर लो उनकी जो तुमसे बिना मतलब की चाहत करते हैं दुनिया में ख्याल रखने वाले कम और तकलीफ देने वाले ज्यादा होते हैं ओनलाइन तो सब होते हैं एगो को साइट पर रख कर मेसेज वही करता है जिसे रिष्टे की कदर होती है वक्त निकल जाने के बाद कदर की जाए तो वो कदर नहीं अफसोस कहलाता है कदर करना सीखो उस प्यार की जो बिना मतलब की चाहत रखते हैं दुनिया में ऐसे लोग कम मिलते हैं जो प्यार का इजहार खुलयाम करते हैं यही तो फित्रत है इंसान की मुहवद ना मिले तो सब्र नहीं कर पाते और मिल जाए तो उसकी कदर नहीं कर पाते एक दूसरे की कदर कीजिए तभी रिष्टे निभा पाएंगे वरना खून के रिष्टे भी बस नाम के रह जाएंगे जिस व्यक्ति को आपकी कदर नहीं, उसके साथ खड़े रहने से अच्छा आप अकेले रहें